ओम शंति, ग्यारा मार्च दो हजार चौबिस, बावा की महावाख्य, मीठी बच्चे, बाप और बच्चों की एक्टिविती में जो अंतर है, उसे पहचानो, बाप तुम बच्चों के साथ खेल सकता, खा नहीं सकता, प्रश्ण, सत का संग तारे, कुसंग बोरे, इसका भावार्थ क्या है? उत्तर, तुम अभी सत का संग करते हो, अर्थार्थ, बाप से बुध्धियोग लगाते हो, तो पार हो जाते हो, फिर धीरे धीरे, कुसंग अर्थार्थ, देहे के संग में आते हो, तो उतरते जाते हो, क्योंकि संग का रंग लगता है, इसलिए कहा जाता, सत का संग तारे, कुसंग बूरे, तुम देहे सहित देहे के सब संबंधों को भूल, बाप का संग करो, अर्थार्थ, बाप को याद करो, तो बाप समान पावन बन जाएंगे, ओम शान्ती, अब बच्चों की दो क्लास हो गई, यह अच्छा है, एक याद की यात्रा, जिससे पाप करते जाते हैं, आत्मा पवित्र बनती जाती हैं, और दूसरा क्लास होता है ज्ञान का, ग्यान भी सहज है, कोई डिफिकल्टी नहीं, तुम्हारे सेंटर और यहाँ में फरक रहता है, यहाँ तो बाप बैठे हैं और बच्चे हैं, यह मेला है बाप और बच्चों का, और तुम्हारे सेंटर्स में मेला लगता है, बच्चों का आपस में, इसलिए बच्चे सम्मुक आते हैं, भल याद करते हैं, परन्तु तुम सम्मुक देखते हो, तुम ही से बैठूं, तुम ही से बात चीत करूं, बाप ने समझाया है, बाप और बच्चों की एक्टिविटी में फर्क है, ख्याल करो, इसमें बाबा का पार्ट क्या है, और रथ का पार्ट क्या है, क्या बाप रथ द्वारा खेल सकते हैं, हाँ, खेल सकते हैं, जब कहते हैं, तुम ही से बैठूं, ऐसे ही तुम ही से खाऊं, क्योंकी खुद तो वह खाते नहीं, बच्चों साथ खेलना, कूदना, वह तो बाप खुद समझते हैं, दोनों खेलते हैं, करते तो सब कुछ यहां ही तुम्हारे साथ हैं, क्योंकी वह सुप्रीम टीचर भी है, टीचर का तो काम है बच्चों को बहलाना, इंडोर गेम होती है ना, आजकल तो गेम्स भी बहुत निकल गई हैं, भिन-भिन प्रकार की, सबसे नामी ग्रामी है चौपड का खेल, जिसका महाभारत में वर्णन है, परन्तु वह जुवा के रूप में है, जुवा वालों को पकड़ते हैं, ये सब भक्ती मार्ग की पुस्तकों से बाते निकाली हैं, तुम जानते हो कि यह व्रत, नेम, आदी सब भक्ती मार्ग की बाते हैं, निर्जल रखते, खाना भी नहीं खाते, तो पानी भी नहीं पीते, अगर भक्ती मार्ग में प्राक्ती होती भी है, तो अल्प काल की, यहां तो तुम बच्चों को सब समझाया जाता है, भक्ती मार्ग में धक्के बहुत खाते हैं, ज्यान मार्ग है सुख का मार्ग, तुम जान गए हो, हम सुख का वर्सा बाप से ले रहे हैं, भक्ती मार्ग में भी याद करना होता है एक को, एक की पूजा भी अव्यभिचारी पूजा है, वह भी अच्छी है, भक्ती भी सतो रजो तमो होती है सबसे उन्च ते उन्च सतो गुणी है शिव बाबा की भक्ती शिव बाबा ही आकर सब बच्चों को सुख धाम में ले जाती है जो सबसे जास्ती बच्चों की सेवा करते, पावन बनाते, उनको पुकारते भी है फिर कहते ठिककर भित्तर में हैं, ये गलानी हुई ना तुम बच्चों को बेहद के बाप द्वारा राज्य भाग्य मिला था फिर मिलना है जरूर तुम ज्यान को अलग, भक्ती को अलग समझते हो राम राज्य और रावन राज्य कैसी चलता है यह भी तुम नंबर वार पुर्शार्थ अनुसार जानते हो इसलिए पर्चे आदी भी छपाते रहते हैं क्योंकि मनुश्यों को सच्ची समझानी भी चाहिए ना तुम्हारा सब कुछ है सच्च बच्चों को सर्विस करनी चाहिए सर्विस तो बहुत है यह बैज ही कितना अच्छा है सर्विस के लिए सबसे बड़ा शाश्त्र है यह बैज अब यह है ज्ञान की बाते इसमें समझाना पड़ता है यह याद की यात्रा अलग है इसको कहा जाता है अजपा जाप जपना कुछ नहीं है अंदर में भी शिव शिव नहीं कहना चाहिए सिर्फ बाप को याद करना है यह तो जानते हो शिव बाबा बाप है हम आत्माई उनकी संतान है वही सम्मुख आकर कहते हैं मैं पतित पावन हूं मैं कल्प कल्प आता हूं पावन बनाने देह सहित देह के सब संबन्द छोड़ अपने को आत्मा समझो मुझ अपने बाप को याद करो तो तुम पावन बन जाएंगे मेरा पार्थ ही है पतितों को पावन बनाने का यह है बुद्धी का योग अत्वा संग बाप की साथ संग से रंग लगता है कहा जाता है संग तारे को संग बोरे बाप से बुद्धी योग लगाने से तुम पार हो जाते हो फिर उतरने शुरू कर देते हो उनके लिए गाया जाता है सत का संग तारे उसका अर्थ भी भक्ती मार्ग वाले नहीं जानते तुम समशते हो हमारी आत्मा पतित है वह पावन के साथ बुद्धी का योग लगाने से पावन बनती है आत्मा को परमात्मा बाप को याद करना पड़ता है जब आत्मा प्योर बने तब शरीर भी पवित्र बने सच्चा सोना बने यह है याद की यात्रा योग अगनी से विकर्म भस्म होते हैं खाद निकल जाती है तुम जानते हो सत्युगी नई दुनिया में हम पवित्र संपोर्ण निर्विकारी थे सोलह कला संपोर्ण भी थे अभी कोई कला नहीं रही है इसको कहा जाता है राहू का ग्रहन सारी दुनिया खास भारत पर राहू का ग्रहन लगा हुआ है तन भी काले हैं जो कुछ तुम इन आखों से देखते हो सब काले है यथा राजा रानी तथा प्रजा शाम सुंदर का अर्थ भी कोई नहीं जानते हैं कितने नाम मनुश्यों के रख दिये हैं। अब बाप ने आकर अर्थ समझाया है। तुम ही पहले सुन्दर, फिर शाम बनते हो, ज्यान चिता पर बैठने से तुम सुन्दर बन जाते हो। फिर भी यह बनना है, शाम से सुन्दर, सुन्दर से शाम। उनका अर्थ बाप ने आत्माओं को समझाया है। हम आत्माई एक बाप को ही याद करती हैं। बुद्धी में आ गया है, हम बिंदी हैं। इसको कहा जाता है आत्मा की रियलाइजेशन। फिर देखने के लिए इंसाइट। यह तो हैं समझने की बातें। आत्मा को समझना हैं। मैं आत्मा हूं। यह मेरा शरीर है। हम यहां शरीर में आकर पार्ट बजाते हैं। पहले पहले हम आते हैं। ड्रामा के प्लैन अनुसार। आत्माई तो सब हैं। कोई में पार्ट कितना हैं, कोई में कितना। यह बड़ा भारी बेहद का नाटक है। इसमें नंबर वार कैसे आते हैं, कैसे पार्ट बजाते हैं, यह तुम जानते हो। पहले पहले देवी देवतागराना हैं। यह नौलिज भी तुमको अभी है इस पुरुशुत्तम संगम युग पर। बाद में फिर यह कुछ भी याद नहीं रहेगा। बाप खुद कहती हैं, यह ज्ञान प्रहलोप हो जाता है। किसको भी यह पता नहीं हैं, कि देवी देवतागराना की स्थापना कैसे हुई। चित्र तो हैं, परन्तु वह कैसे स्थापन हुआ, किसको भी पता नहीं, तुम बच्चों को पता है, फिर तुम औरों को आप समान बनाते हो, बहुत हो जाएंगे, तो जरूर फिर लाउड स्पीकर भी रखना पड़ेगा, कोई जरूर युक्ती निकलेगी, बहुत बड़े हॉल की भी दरकार पड़ेगी, जैसे कल्प पहले जो कुछ एक्ट की थी, वही फिर होगी, यह समझ में आता है, बच्चे व्रद्धी को पाते रहेंगे, बाबा ने समझाया था, शादी के लिए जो हॉल आदी बनाते हैं, उनको भी समझाओ, यहां भी शादी के लिए धरम शाला आदी बना रहे हैं न, कोई अपने कुलके हैं, तो जट समझ जाते हैं, जो इस कुलके नहीं होंगे, वह विग्न डालेंगे, जो इस कुलके होंगे, वह मानेंगे, कि यह सत्य कहते हैं, जो इस धरम के नहीं होंगे, वह लड़ेंगे, कहिंगे यह तो रसम चली आ रही है, अभी अपवित्र प्रवरती मार्ग है, फिर बाप आई हैं पावन बनाने, तुम पवित्रता पर जोर देते हो, इसलिए कितने विग्न पड़ते हैं, आगा खा हैं, उनका कितना मान है, पोप का भी कितना मान है, तुम जानते हो पोप क्या आकर करते हैं, लाखों करोडों शादियां कराते हैं, बहुत शादियां होती हैं, पोप आकर हतियाला बंधवाते हैं, इसमें वो लोग इज़्जत समझते हैं, महत्माओं को भी शादी पर बुलाते हैं, आजकल सगाई भी कराते हैं, बाप कहते हैं, काम महाशत्रू है, यह ओडिनेंस निकालना मासी का घर नहीं हैं, इसमें समझाने की बड़ी युक्ती चाहिए, आगे चलकर धीरे धीरे समझते जाएंगे, आदी सनातन हिंदु धरम वाले जो हैं उनको समझाओ, वह जट समझ सकते हैं, कि बरोबर आदी सनातन देवी देवता धरम था, नाकी हिंदु, जैसे तुम बाप द्वारा जान गए हो, वैसे और भी समझ कर व्रधी को पाते रहेंगे, यह भी पक्का निश्चे है, यह कलम लगता जाएगा, तुम बाप की श्रीमत पर यह देवता बनते हो, यह हैं नई दुनिया में रहने वाले, पहले तुमको यह थोड़े ही मालूम था, कि बाप संगम युग पर आकर हमको ट्रांस्फर करेंगे, जरा भी पता नहीं था, अभी तुम समझते हो, सच्चा सच्चा पुरुशोत्तम संगम युग इसको कहा जाता है, हम पुरुशोत्तम बन रही हैं, अब जितना पुरुशार्थ करेंगे, उतना बनेंगे, हर एक को अपने दिल से पूछना है, स्कूल में जिस सबचेक्ट में कच्चे होते हैं, तो समझ जाते हैं, हम नापास होंगे, यह भी पाटशाला है, स्कूल है, गीता पाटशाला तो मशूर है, फिर उनका नाम थोड़ा थोड़ा फिरा दिया है, तुम लिखते हो सच्ची गीता, जूठी गीता, तो भी बिगरते हैं, जरूर खिट-खिट होगी, इसमें डरने की बात नहीं। केटिंग आदी करते रहते हैं, गवर्मेंट को भी हर वर्ष खोट माना घाटा पड़ती है, तो फिर टैक्स बढ़ाई जाते हैं, एक दिन बैंक आदी सब के खाने खोल देगी, अनाज आदी के लिए भी जाच करते हैं, कहां जास्ती तो नहीं रखा है। इन सब बातों से तुम छूटे हुए हो, तुमारे लिए मुख्य है ही याद की आत्रा। बाप कहते हैं, मेरा इन बातों से कोई वास्ता नहीं, मेरा तो सिर्फ काम है रास्ता बताना, तो तुम्हारे दुख सब दूर हो जाएंगे, इस समय तुम्हारे करमों का हिसाब किताब चुक्तू होता है। रही खुई, बची हुई बिमारी आदी, सब बाहर निकलेगी। पिछाडी के रहे हुए करमों का हिसाब किताब चुक्तू होना है। डरना नहीं है। बिमारी में भी मनुश्यों को भगवान की याद दिलाई जाती है न। तुम हॉस्पिटल में भी जाकर नौलिज दो कि बाप को याद करो तो विकर्म विनाश हो जाएंगे। सिर्फ इस जनम की बात नहीं। भविश्य 21 जनम के लिए हम गैरंटी करते हैं। कभी बिमार नहीं होंगे। एक बाप को याद करने से तुम्हारी आयू भी बड़ी होगी। भारत वासियों की आयू बड़ी थी, निरोगी थी। अब बाप तुम बच्चों को शिरीमत देते हैं स्रेइस्ट बनने के लिए। पुरुशोत्तम अक्षर तो कभी भी भूलो नहीं। कल्प कल्प तुम ही बनते हो, ऐसे और कोई कहना सके। तो ऐसी ऐसी सर्विस बहुत कर सकते हो, डॉक्टर से तो कोई भी समय टाइम ले सकते हो, नौकरी करने वाले भी बहुत सर्विस कर सकते हैं। मरीजों को बोलो, हमारा भी बड़ा डॉक्टर है, अविनाशी बेहद का सर्जन है। हम उनके बने हैं, जिससे हम 21 जनम निरोगी बनते हैं। हेल्थ मेनिस्टर को समझाओ कि हेल्थ के लिए इतना माथा क्यों मारते हो। सत्युग में मनुष्य बहुत कम थे। शान्ती, सुख, पवित्रता सब थी। सारी दुनिया में तुम ही सब का कल्यान करने वाले हो। तुम पंडे हो ना। पांडव संप्रदाय हो। यह किसकी बुद्धी में नहीं होगा। फूड मिनिस्टर को समझाओ। पहले पहले सबसी बड़ा फूड मिनिस्टर तो शिव बाबा है। इतना अनास देते जो स्वर्ग में कभी खोट नहीं होगी। अभी तुम हो संगम युग पर। सारा चकर तुम्हारी बुद्धी में है। इसलिए तुमको स्वदर्शन चक्रधारी कहां चाता है। बाकी भारत इंसॉल्वेंट बन गया है। अकल वाले आकर अकल सिखाते रहते हैं। यह भी तुम बच्चे जानते हो। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मोनिंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। धार्णा के लिए मुख्य सार। पहला, एक बाप को साथी बनाकर तुम ही से बैठूं, तुम ही से सुनूं, तुम ही से खाऊं। यह अनुभव करना है। कुसंग छोड सत के संग में रहना है। दूसरा, करमों का हिसाब किताब याद की यत्रा और करम भोग से चुक्तू कर संपूर्ण पावन बनना है। संगम युग पर स्वयम को पूरा ट्रांसफर करना है। वर्दान, दिल से मेरा बाबा कहकर सच्चा सौदा करने वाले सरेंडर वा मर जीवा भव। ब्रह्मा कुमार कुमारी बनना माना सरेंडर होना। जब दिल से कहते हो मेरा बाबा, तो बाबा भी कहते बच्चे सब कुछ तेरा। चाहीं प्रवरती में हो, चाहीं सेंटर पर हो, लेकिन जिसने दिल से कहा मेरा बाबा, तो बाबा ने अपना बना लिया। यह दिल का सोधा है, मुख का स्थूल सोधा नहीं। सरेंडर माना श्रीमत के अंडर रहने वाले। ऐसे सरेंडर होने वाले ही मर जीवा ब्रामन है। स्लोगन अगर मेरा शब्द से प्यार है, तो अनेक मेरे को एक मेरे बाबा में समा दो। आज हम सबकी अतीस नहीं बाप दादा के नैनों की नूर, अपने दिल में दिलाराम बाप को बसाने वाली, बाप दादा का रथ, छोटा नंदी दादी गुलजार जी, ग्यारा मार्च दो हजार इक्केस को अव्यक्त वतन वासी बनी। आज उनके पुन्य स्मृत्ती देवस पर हम सब उनके अनमोल वचन अपने जीवन में उतार कर उनके सनहें और बाप दादा की पालना का रिटर्न करें। यही उनके प्रती सच्ची श्रद्धांजली है। गुलजार दादीजी द्वारा उच्चारित कुछ अनमोल वचन। पहला, अपनी सब जिम्मेवारियां बाबा को देकर डबल लाइट रहो, तो खुशी में नाचते रहेंगे। दूसरा, मन बुद्धी को एक बाप में लगाना, इकाग्र करना ही सच्ची साधना है। तीसरा, परमात्म प्यार ही निस्वार्थ प्यार है, इसके रिटर्न में सिर्फ समान बनो। चोथा, बाबा की साथ का अनुभव करने के लिए, मन बुद्धी को क्लीन और क्लियर रखो। पांचवा, सर्व शक्तिवान बाप साथ है, तो सदा मौज में रहो, ना मोंजो, ना घबराओ, ना कभी दिल शिकस्त हो। छठा, अन्थे वाहक शरीर द्वारा सेवा करने के लिए, डबल लाइट बनो। साथवा, बाबा को दिल का हाल सुनाओ, नैनों में बसाओ, तो किसी में आँख नहीं दूबेगी। आठवा, अन्तिम समय में मनसा सेवा करने के लिए, सर्व शक्तियों का स्टॉक जमा करो। OM SHANTI